Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आपका स्वागत है मेरे channel triple two tarot Hindi Urdu पे। और आज हम रीडिंग करेंगे kanya/rashi Virgo 2022 prediction, new year की prediction पर Virgo, सन, मून, राइजिंग और असेंडेंट, जहाँ पे भी आपका प्लैनेट Virgo में है, आप रीडिंग देख सकते हो। ये Tarot prediction होगी, देखते हैं आपके लिए kanya/rashi Virgo, सन, मून और राइजिंग। आ, ये जनरल रीडिंग है। Like, share and subscribe the channel. Prediction देखते हैं Virgo के लिए, आपके लिए लाइफ कैसा, साल कैसा रहेगा, आपकी लाइफ में क्या होगा इस साल में, क्या prediction है आप लोगों के लिए। And we have the wow, lot of pentacles, bottom of the deck is a two of pentacles. तो हो सकता है आप किसी अर्थ साइन के साथ डील कर रहे हो या आपकी लाइफ में कोई अर्थ साइन या फायर साइन आएगा, ज़रूरी नहीं है, ठीक है। With this two of pentacles मुझे लगता है कि आप, uh, एंड the devil, या आपका ये जो साल है वो काफ़ी हार्ड वर्किंग में गुजरेगा, मेहनत में गुजरेगा। अगर आप स्टडी करते हो तो ऑब्वियसली आपको वर्क हार्ड करना पड़ेगा स्टडी के लिए, अच्छे ग्रेड्स लेने के लिए, सक्सेस पाने के लिए, इंटरव्यूज़ के लिए, टेस्ट्स के लिए या अपने एग्ज़ाम्स को क्लियर करने के लिए, ओके। और जो लोग ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं या किसी तरह का कैरियर है या बिजनेस है, उसमें भी आपको काफ़ी मेहनत की ज़रूरत पड़ेगी। आप में से काफ़ी सारे लोग इस साल आपको अगर जॉब नहीं है तो आपको एक अच्छी जॉब मिल सकती है, ठीक है, एक अच्छी पोजीशन मिल सकती है, प्रमोशन मिल सकती है आपको वर्क वाली जगह पे। अगर आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे थे तो ये वाला साल आपको, आपको प्रमोशन देगा, आपको एक रेपुटेशन देगा, एक सक्सेस देगा, ठीक है। और आपको बोनस भी मिल सकता है अपने वर्क वाली जगह पे। आपकी हार्ड वर्क का मेहनत जो आपने की है अब तक, उसका आपको सिला मिलेगा, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए जो जॉब नहीं है, जॉबलेस पीपल के लिए डेफिनेटली ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है इस साल के आपको एक अच्छी जॉब मिलेगी, एक सक्सेसफुल जॉब, जिससे आप कम अज़ कम अपने लिए इंडिपेंडेंट बन सकते हो या अपने घर वालों का, बच्चों का, फैमिली का आप डेफिनेटली, um, ख़र्चा उठा सकते हो, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकते हो। और कुछ लोगों के लिए, um, इस साल आपके बच्चे को भी कोई सक्सेस मिल सकती है, ठीक है। अगर आपके बच्चा स्टूडेंट है या आपके बच्चे की जॉब कोई लग सकती है या आपका बच्चा कोई इंडिपेंडेंट हो सकता है इस साल, ये भी हो सकता है, ठीक है। आ, मुझे लग रहा है कि आप लोग खुद का भी कोई बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हो इस साल, बहुत अच्छे चांसेस हैं आप लोगों के फोकस करने पे, अपने फ्यूचर पे, अपने कैरियर पे, ठीक है। बहुत अच्छा साल है फाइनेंशियली, ओके। और जिन लोगों की हेल्थ के इश्यूज़ हैं उसमें भी मुझे रिकवरी नज़र आ रही है, ठीक है। टेंशन रहेगी और हो सकता है बहुत ज़्यादा पैसा भी खर्च हो। आ, अगर किसी ना आ, किस्म की कोई डिज़ीज़ है, कोई बीमारी है आपको, आपके घर में या किसी फैमिली के मेम्बर को, तो डेफिनेटली पैसा तो खर्च होगा लेकिन रिकवरी भी होगी, जो मुझे नज़र आ रही है यहाँ पे। बिज़नेस वाले लोगों के लिए काफ़ी अच्छा ईयर रहेगा। ये लोग जो लोग कैरियर फील्ड से हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा क्लाइंट्स आएंगे और वो हो सकता है बहुत ज़्यादा पैसा भी कमाएं, कहीं इन्वेस्ट भी करें। आप में से काफ़ी सारे लोग प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं, आप लोग रियल इस्टेट में, कोई बैंकिंग में, फाइनेंसिस में, कोई सेविंग अकाउंट्स आप लोग खोलेंगे, ठीक है।
तो काफ़ी फाइनेंशियली अच्छा साल है। वी हैव रोमांटिक फीलिंग्स, तो हो सकता है कोई आपकी तरफ, अ, इस साल लो-, नए लोगों को मिलने के स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं। मुझे कोई पास्ट वाला लवर नज़र नहीं आ रहा, तो अगर आपको किसी का पास्ट का वेट है तो मुझे नज़र नहीं आ रहा है। मुझे लग रहा है कि आप नए लोगों को मिलेंगे with this ace of pentacles. आपका रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है किसी के साथ विद दिस रोमांटिक फीलिंग्स, ठीक है, या आप रिलेशनशिप में जाओगे अगर आप सिंगल हो तो, किसी को डेट करोगे, ये भी पॉसिबिलिटी है। और मुझे लगता है आप इस इंसान को वर्क वाली जगह पे मिलोगे obviously. We have a wedding, या कुछ लोगों के लिए शादी के स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं, आपकी शादी हो सकती है विद सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, धूमधाम से दूल्हा आएगा घोड़े पे सवार हो के, आम, ठीक है, साजन साजन तेरी दुल्हन तुझको पुकारे आ जा, वो वाला गाना याद आ रहा है मुझे, क्योंकि मुझे लगता है कि घोड़ी चढ़ पे आए, घोड़ी चढ़ के आएगा आपका दूल्हा, ठीक है जी। तो काफ़ी सारे लोगों के स्ट्रॉन्ग शादी के चांसेस हैं, ठीक है। इस साल आपकी शादी हो सकती है अगर पहले नहीं हुई है। कुछ लोगों के लिए दूसरी शादी भी हो सकती है अगर आपकी पहली शादी नहीं चली तो डोंट वरी। सो मुझे लग रहा है कि स्ट्रॉन्ग शादी के चांसेस हैं। और कुछ लोगों के लिए मुझे लगता है कि आपकी शादी, um, आपके लवर से हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर रोमांटिक फीलिंग्स हैं, या आप इनको लव करते हो, या आप एक दूसरे के से आपकी फीलिंग्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं, ठीक है, या आप किसी को लाइक करोगे। Um, अगर लाइक भी नहीं करते तो फैमिली की मर्ज़ी से भी होगी, तो आप दोनों की पसंद से होगी, ठीक है, आप अपनी मर्ज़ी का पार्टनर चूज़ करोगे। कुछ लोगों के लिए जैसे मैंने कहा ये वाला साल फैमिली इश्यूज़ को, डेफिनेटली कुछ इश्यूज़ ज़रूर होंगे फैमिली में, बच्चों को लेके, फैमिली को लेके, फाइनेंसिस को लेके, लेकिन आपकी यहाँ पे मुझे प्रोग्रेस होती हुई नज़र आ रही है, ठीक है। फैमिली मैटर्स हैं, अगर फाइनेंशियल कोई इश्यूज़ हैं वो भी सॉल्व होंगे फैमिली के, लेकिन थोड़ा सा लेट होंगे और सोच समझ के आपने डिसीजन लेने हैं। वी हैव अ वेरी सून, मुझे लगता है आप में से काफ़ी सारे लोगों को लाइफ के बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन भी लेने पड़ेंगे, ठीक है, इस साल, जो डेफिनेटली, आ, आपकी हेल्प करेंगे आगे। वी हैव अ नो, अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है तो आंसर इज़ नो, या अगर आपको किसी पास्ट वाले लवर का वेट है, no. We have choose a new direction, या मुझे लगता है वर्क के लिहाज से, लव लाइफ के लिहाज से, या जो भी आपको डिसीजन लेने हैं, आपको आंसर यहाँ पे न्यू लोगों का बारे में बोला जा रहा है और न्यू डिसीजन लेने पड़ेंगे, न्यू डायरेक्शन की तरफ जाना पड़ेगा। एंड वी हैव बी असर्टिव, या और आपके पास जो अपॉर्चुनिटी आएगी आपने उसको ग्रैब करना है, सोच समझ के डिसीजन लेने हैं। अगर आपने ये, अ, अपॉर्चुनिटी गंवा दी तो मुझे नहीं लगता कि फिर आएगी, ठीक है, लेकिन आपकी डेफिनेटली सिचुएशन इंप्रूव होगी, आपकी लाइफ में हेल्थ वाइज भी कुछ चेंजेस आएंगी, फाइनेंशियली भी और रोमांटिक वाइज भी। So this is a good year for you. Good luck. Like, share and subscribe.